हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, हम भी ठीक हैं। तो आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो आपने देख लिया होगा आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ french fries. तो मैंने चार पांच आलू ले लिए बड़े साइज में, तो उनको वॉश कर लिया, धो के उनको छील लिया, छील के उनका कट कर रही हूँ अभी। तो मैं कट कर रही हूँ उनको मीडियम साइज़ के, ना तो ज़्यादा पतले ना बारीक, मीडियम साइज़ में, और फिंगर शेप में उनको कट कर रही हूँ, और ताकि अच्छे से बने हमारे। और french fries भी बोलते हैं या फिंगर चिप्स ही बोलो। तो इधर मैंने गर्म पानी रख दिया उनको धोने के लिए आलू को। जैसे आप सब सबसे पहले जब भी आलू के चिप्स बनाते हो या french fries बनाते हो तो उसको आलू को जैसे कट करने के बाद ज़रूर धोना चाहिए, ताकि जो आलू का लार्ज रहता है वो निकल जाए सब। तो उसको जैसे तलने में उसमें बहुत अच्छा सा रहता है, इजी से अच्छे से जल्दी से तल जाते जल्दी से, और बहुत क्रंची कुरकुरे बनते। तो इसको एक बार ज़रूर धो लें। तो मैंने वहाँ पे गर्म पानी रख दिया है, थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी रखा है थोड़ी देर के लिए, ताकि उसका आलू जो कि हल्के से ही कुछ टाइम के लिए मैंने इसमें छोड़ दिया था गर्म पानी में आलू को फिर कट करके। और इसको मैंने कुछ टाइम देख रही हूँ कितना सारा इसमें ये जो निकल रहा है ना ये आलू को पानी ये, तो इसको धोना बहुत ज़रूरी है। और मैंने हल्का सा इंडक्शन में गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए इसको ज़्यादा ज़्यादा गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था, ताकि हल्के से ऐसा लग रहा था कि हल्के हल्के से ये जो कि बॉयल हो गए होंगे, ताकि तेल में जल्दी से ये फ्राई हो जाए। तो ये मेरे आलू रेडी हो चुके। तो मैंने इनको निकाले, आप देख सकते हो हल्के हल्के से इनमें हल्का सा ये फ्राई, हल्के हल्के से पानी में बॉयल हो चुके हैं गर्म पानी में। तो इसमें मैंने लिया नमक ऐड कर दिया, हल्दी ऐड कर दिया, नमक स्वाद अनुसार, और सादा सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है। और नमक और मैंने धनिया पाउडर और मैंने एक चम्मच इसमें मैगी मसाला ऐड किया, ताकि मैगी मसाला बहुत, मैगी मसाला से अच्छा टेस्ट आता है और बच्चे भी पसंद करते हैं मैगी मसाला। तो यहाँ पे मेरा मसाला रेडी हो चुका है और मैंने सारा मसाला मिक्स कर दिया इसमें। और यहाँ पे मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था। यहाँ पे मैंने मिक्स सारे आलू जो हमारे फिंगर चिप्स उनको सारा मैश कर दिया आलू उसमें सारे मसालों में। और यहाँ पे मेरा गरम तेल गरम हो चुका है तेल, और मैं इसमें ऐड कर दिया है अभी।
तेल में तलने के लिए डाल दिए चिप्स को और यहाँ पे बहुत अच्छे से क्रंची होने तक आप इसको तल सकते हैं। और धो, आज जैसे हम आलू को वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि वॉश करके बहुत अच्छे से जल्दी से इसमें, जल्दी से तलने में बहुत जल्दी तल जाती, ज़्यादा टाइम नहीं लेते तलने के लिए और क्रंची बहुत अच्छे बनते हैं। और काफ़ी टाइम से बच्चे बोल रहे थे कि हमें फिंगर चिप्स खाना है तो मैंने सोचा क्यों ना बना लें। तो शाम के टाइम पे स्नैक्स के टाइम, शाम को स्नैक्स के चाय या स्नैक्स में बच्चों को दे सकते हो, सॉस में दे सकते हो, चटनी में खा सकते हो। और सादा सिंपल है, अच्छे से मतलब सिंपल तरीके से बना, ज़्यादा इसमें ये नहीं कि ये नहीं है, वो नहीं है, ये सामग्री नहीं है। बस आलू होना चाहिए और तेल, आलू, नमक, मिर्च, मसाला, बस। और कोई बहुत सारे इसमें बेसन भी ऐड करते हैं, लेकिन मैंने बेसन ऐड नहीं किया है। और मैंने ऐसे ही बस नमक, मिर्ची, मसाले में इसको इसको ऐड किया था और डाला था इसमें और बहुत टेस्टी बने थे, क्रिस्पी, क्रंची बहुत ही अच्छे बने थे। यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देख, वाह, बहुत ही बहुत ही टेस्टी, क्रंची क्रंची बने थे और काफ़ी बच्चे भी बहुत पसंद करते इसे चिप्स को। आलू, french fries और हम बनाते रहते हैं बच्चों के लिए। तो यहाँ पे मैंने बना के तल के निकाल दिए, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे बने हैं। और मैंने आप लोग के लिए भी बनाए हैं, आप लोग को भी अच्छा लगे तो ज़रूर खाना, टेस्ट करना, आप लोग भी बनाना बच्चों के लिए, अपने लिए बच्चे अपने लिए भी। तो यहाँ पे ये टेस्ट कर रहे बच्चे, बोलते वाह बहुत ही टेस्टी बने, सॉस के संग खा रहे और बहुत ही अच्छे बने थे। इवनिंग के टाइम पे मैंने बनाया था और बहुत ही अच्छे बने थे, टेस्टी। ये बच्चे खा रहे और ये मैंने बनाए, इतना मैंने बना के रख दिए और मैंने एक एक को निकाल दिया था और दूसरे को मैंने यहाँ पे बनाने के लिए और ऑयल तेल में डाल दिए थे। तो मेरे यहाँ पे french fries बन चुके हैं। आप लोग को पसंद आए तो ज़रूर आप लोग भी खाना और तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और लाइक कमेंट करना। तो यहाँ पे मेरे बन गए थे, चिप्स बन गए थे इवनिंग के। अब मेरी हो रही थी शाम की खाने की तैयारी, यानी कि डिनर की तैयारी। तो यहाँ पे सब्ज़ियाँ आ गई थी, सारी सब्ज़ियाँ लाए थे मंडी से। तो मुझे समझ में नहीं आती मैं कौन सी क्या सब्ज़ी बनाऊँ आज, क्योंकि क्योंकि मैंने गोभी भी बना चुकी थी, मटर आलू भी बन चुका था और तो बचा शिमला मिर्ची। तो मैंने सोचा क्यों ना आज शिमला मिर्च और आलू की सब्ज़ी बनाए। तो यहाँ पे भी वो वीडियो थोड़ी छोटी सी क्लिप मैंने ऐड कर दिया। यहाँ पे मेरा दूध गर्म हो रहा था, वहाँ पे मैंने बच्चों को चिप्स बना के दे दिया था। यहाँ पे मैं दूध गर्म कर रही थी और डिनर की तैयारी भी शुरू कर रही थी क्योंकि शाम का टाइम था। तो सात यानी कि टाइम हो गया था सात सात बज गए होंगे तब तक तो मेरे चिप्स विप्स बनाने तक सात बज गए थे। तो यहाँ पे मैंने सोचा क्या बनाऊँ, इससे मैंने चलो चलो आज शिमला मिर्च और आलू की सब्ज़ी बनाऊँ। तो मैंने कट करके रख दिया। तो I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Take care.